ये Function of Several Variable का नेक्स्ट वीडियो है। काफ़ी सारे वीडियोस मैं इस टॉपिक से रिलेटेड अपलोड कर चुकी हूँ, सारे आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे CSIR की। एंड इन केस कोई वीडियो नहीं मिलती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो चलिए आगे आगे कंटिन्यू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि एक फंक्शन है जो zero one cross zero one to R पे मैप हो रहा है और इस तरीके से फंक्शन को डिफाइन किया गया है। जब एक्स वाई दोनों ही वैल्यूज़ ज़ीरो हो जाती हैं तो फंक्शन ज़ीरो वैल्यू देता है, और अगर इसमें से एक भी नॉन ज़ीरो है तो फंक्शन की वैल्यू होती है x by x y by x square plus y square. पहले फंक्शन, पहले ऑप्शन में कॉन्टीन्यूटी की बात की गई है क्योंकि जो पॉइंट है वो ज़ीरो ज़ीरो ही है, इसलिए पूछा गया कि क्या फंक्शन कॉन्टीन्यूस होगा ज़ीरो ज़ीरो पे। सेकेंड है फंक्शन बाउंडेड है या नहीं, बाउंडेड फंक्शन है या नहीं। थर्ड ऑप्शन में डबल इंटीग्रल की बात की गई है और लास्ट ऑप्शन में कॉन्टीन्यूटी पूछी है हमसे वन ज़ीरो पॉइंट पे। ओके, यहाँ पर ये जो ज़ीरो वन ये जो दिया हुआ है इसका मतलब ये है कि जो एक्स वाई वेरिएबल्स हैं ये इसी डोमेन से बिलोंग करेंगे। ठीक है, एक्स एंड वाई वेरिएबल हमारे इसी डोमेन से बिलोंग करेंगे। तो कॉन्टीन्यूटी चेक करने का क्या तरीका है, मैंने एक वीडियो अपलोड की है, एक नहीं I think दो तीन वीडियोस होंगी इस टॉपिक से रिलेटेड, जहाँ पर हमने बात की कि कॉन्टीन्यूटी अगर हमें चेक करनी हो और जिसमें जिस फंक्शन में दो वेरिएबल्स इन्वॉल्व हो रहे हों तो हम किस तरीके से चेक करते हैं, तो वो आप जाके देख सकते हो। तो कॉन्टीन्यूटी चेक करने के लिए जो पाथ हम चूज़ कर रहे हैं वो है y is equals to m x. अगर हमारा आंसर m की फॉर्म में आता है या फिर आप ऐसा बोलो कि जो लिमिट है वो डिपेंड कर रही है m पर, तब तो हम ये कहते हैं कि फंक्शन जो है वो कॉन्टीन्यूस नहीं है। अदरवाइज़ अगर फ्री है m से तो हम बोलते हैं कि वो कॉन्टीन्यूस होता है। तो ये हो जाएगा एक्स वाई, एक्स वाई की जगह पर हम एम एक्स पुट करेंगे तो ये हो जाएगा m x square then x square plus m x square. मैं शॉर्टकट में इसको सॉल्व कर रही हूँ। एक्स को एक्स स्क्वायर कॉमन लेके हम कैंसिल आउट कर देंगे तो ये हो जाएगा वन प्लस एम। ठीक है, तो ये वैल्यू जो है वो डिपेंड कर रही है, लिमिट होगी यहाँ पर x is tending towards zero, तो ये डिपेंड कर रहा है m पर, इसलिए ये कॉन्टिन्यूस नहीं होगा। तो पहला ऑप्शन तो रॉन्ग है। ओके, अगर यहाँ पर इसका आंसर ज़ीरो आ जाता then ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस होता, क्योंकि जो हमारा नेक्स्ट है एक्स वाई ज़ीरो होने पर आंसर ज़ीरो दे रहा है, तो ये वैल्यू आनी इंपॉर्टेंट होती है। बी में है कि फंक्शन बाउंडेड है या नहीं। अब देखिए जो फंक्शन हमारे पास है या तो वो ज़ीरो वैल्यू अटेन करेगा या तो फिर ये वाली वैल्यू अटेन करेगा। ज़ीरो है तो, तो बाउंडेड ही है, बट अगर हम इसकी बात करें x y by x square plus y square की बात करें तो यहाँ पर हमें पता है कि जो एक्स वाई वैल्यू है हमारी वो सिर्फ इसी इंटरवल इसी डोमेन में से ली जा सकती है, ज़ीरो वन वाले। ठीक है, और ये वैल्यू अगर सिर्फ इसी में से ली जा सकती है तो कभी भी ये वन से ज़्यादा वैल्यू नहीं जाएगी। बाउंडेड का मतलब ही ये होता है कि आपको पता हो कि इसका सुप्रीमम क्या होगा और इसका इन्फिमम क्या होगा। लोवेस्ट वैल्यू ये ज़ीरो ले सकता है और हाईएस्ट वैल्यू ये वन ले सकता है। तो बाउंडेड फंक्शन है, ये करेक्ट हो जाएगा। और लास्ट ऑप्शन में हमसे पूछा गया है कॉन्टीन्यूटी वन ज़ीरो पर। अब यहाँ पर कौन सा वाला फंक्शन वैल्यू अटेन करेगा, ये फर्स्ट वाली एक्स वाई वाली, क्योंकि हमसे बोला गया कि अगर एक्स और वाई में से कोई भी एक वैल्यू नॉन ज़ीरो होती है तो ये फंक्शन वैल्यू अटेन करता है। तो वन ज़ीरो पर हम इसे चेक करेंगे। एक्स की जगह पर जब आप वन रखोगे तो ये जगह वन, वाई की जगह पे हम ज़ीरो वैल्यू पुट करेंगे, ये हो जाएगा वन प्लस ज़ीरो, तो आंसर आ जाएगा ज़ीरो। और अदरवाइज दूसरे केस में भी फंक्शन की वैल्यू क्या है, ज़ीरो। कॉन्टीन्यूटी का केस क्या होता है कि जब आप एल एच एल सॉल्व करो या फिर आर एच एल सॉल्व करो या फिर फंक्शन की उस पर्टिकुलर पॉइंट पर जो वैल्यू है वो तीनों ही इक्वल होनी चाहिए कॉन्टीन्यूटी के केस में। तो ये लास्ट ऑप्शन भी इसका करेक्ट हो गया। अब हम इसका डबल इंटीग्रल वो चेक कर लेते हैं कि एग्जिस्ट करता है या फिर नहीं। Double integral from zero to one and the function is x y by x square plus y square d x by d y. पहले इसको एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर देते हैं तो वाई कांस्टेंट हो जाएगा एंड ये हो जाएगा log x square plus y square. इसका डिफ्रेंशिएशन हमें ऊपर मिलेगा दैट is to x, क्योंकि एक्स के रिस्पेक्ट में हो रहा है अभी, एक्स ऑलरेडी यहाँ पर है, टू नहीं है, इसलिए हम मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर देंगे और ये इंटीग्रल हो जाएगा from zero to one and d y, limit लग जाएगी from zero to one. One by y one by two, upper limit minus lower limit, ये हो जाएगा log one plus y square minus log y square d y integral from zero to one. ये पावर में जो टू लगा हुआ है ये पावर ये आगे आ जाएगा और ये हो जाएगा y, क्योंकि log m to the power n is equals to n log m होता है, ठीक है, तो इसलिए हमने टू को आगे कर दिया, वन बाई टू इंटीग्रल के बाहर कर दिया। ये हो जाएगा from zero to one y log one plus y square then minus two integral zero to one y log y and d y. Okay, इसमें लग जाएगा ILATE, so log one plus y square as it is, इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा y square by two minus whole integral, इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा one by one plus y square, इसका वापस से करेंगे ये हो जाएगा टू वाई, इसका integration y square by two integral from zero to one और वन बाई टू ये बाहर ही चलेगा।
एंड uh, इसका करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू एंड इसका इंटीग्रेशन होता है y square by two log y minus y square by four. Okay, and ये हो जाएगा, लिमिट लग जाएगी from zero to one, half limit लगाने पर जब हम वन लिमिट पुट करेंगे तो ये हो जाएगा लॉग टू एंड यहाँ पर आ जाएगा वन बाई टू, ज़ीरो करने पर ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा, माइनस इसका इंटीग्रेशन करेंगे टू से टू कैंसिल हो जाएगा, इंटीग्रल होगा from zero to one y cube by one plus y square, okay, d y, and ये हो जाएगा माइनस, ये जो टू है वो दोनों में मल्टीप्लाई हो रहा है, अभी मैं minus two as it is रख रही हूँ, अपर लिमिट पुट करेंगे तो ये हो जाएगा one by two log one, zero put करेंगे तो ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा, negative one by four, zero put करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। इसको अभी हम सॉल्व कर लेते हैं अलग से, फिर इसकी वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे। तो ये है zero to one y cube by one plus y square d y. One plus y square को अगर हम you put कर दें तो ये हो जाएगा two y d y is equals to d u. Then हमें डी वाई की वैल्यू चाहिए तो ये हो जाएगा d y d u by two y, okay. तो ज़ीरो टू वन इसको हमने you put किया था, डी वाई की जगह पे हो जाएगा d u, okay, and sorry y है ना, टू वाई, ठीक है, एंड ये हो जाएगा वाई क्यूब, तो वाई से वाई कैंसिल, ये हो जाएगा from zero to one y square, one by two बाहर चला जाएगा एंड ये हो जाएगा यू डी यू, ओके। यहाँ पर हम वाई स्क्वायर की यहाँ से वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, तो वाई स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी you minus one, तो इसकी जगह पर हम पुट कर सकते हैं you minus one, इसको हम अलग अलग करके सॉल्व कर लेंगे, ये हो जाएगा half u by u minus one by u d u, और you can write it as one by two one minus one by u d u. इसका इंटीग्रेशन हम करेंगे, इंटीग्रेशन करने पर हमें मिलेगा one by two u minus log u. U की एक्चुअल में वैल्यू क्या थी, one plus y square, so half ये हो जाएगा one plus y square minus log one plus y square, ये आ जाएगा, ओके। तो ये वैल्यू हम पुट करेंगे यहाँ पर, तो इसकी जगह पर हमने वैल्यू पुट कर दी half half one plus y square minus log one plus y square और लिमिट चल रही है फ्रॉम ज़ीरो टू वन, ठीक है। अगर हम यहाँ पर लिमिट पुट कर दें, यहीं पर ही पुट करके चेक कर लेते हैं, ज़ीरो टू वन अगर हम लिमिट पुट कर दें तो ये हो जाएगा हाफ। जब हम लिमिट पुट करेंगे, अपर लिमिट पुट करेंगे तो ये हो जाएगा two minus log two. Zero put करने पर यहाँ पर जब हम लोअर लिमिट पुट करेंगे तो ये माइनस का वन हो जाएगा, माइनस लॉग वन पुट किया तो टू आ जाएगा and minus minus plus log one. Okay, log one zero के इक्वल होता है तो ये यहाँ से हट जाएगा, टू माइनस वन वन, तो ये हो जाएगा one by two one minus log two. ये वैल्यू पुट कर देते हैं हम इसकी जगह पर। ये यहाँ से हटाया, हाफ था and one minus log two, one minus log, limit put हो चुकी है। अब हमें इसे सॉल्व करना है। वन बाई टू सब में मल्टीप्लाई हो रखा है तो मैं यहाँ से इसको हटा के इसको मैं अंदर ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर रही हूँ, तो ये हो जाएगा यहाँ से वन बाई फोर, ये भी हो जाएगा one by four, one by two put करेंगे तो ये यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पर आ गया log two by four minus one by four plus log two by four minus log one है ये, तो लॉग वन ज़ीरो होता है तो ये पूरी टर्म ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। तो ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, negative negative positive one by four, इससे ये कैंसिल आउट हो गया एंड ये दोनों टर्म्स जो है आपस में सेम है तो हम इसको ऐड कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा two by four log two, तो यहाँ से कैंसिल आउट होके जाएगा लॉग टू बाई टू, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया। लॉग टू की हमारे पास एक डिफरेंट वैल्यू होती है तो इसको हम सॉल्व करेंगे ज़ीरो पॉइंट थ्री करके समथिंग कुछ आंसर आएगा। तो इसका ये जो सी ऑप्शन है कि zero to one limit f x y d x d d x d y exist करती है, तो ये जो है वो करेक्ट हो जाएगा क्योंकि हमें इसकी एक प्रॉपर वैल्यू मिल रही है। मूविंग ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जून 2014 में आया था और इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि एक फंक्शन है from R two to R two और इस फंक्शन को डिफाइन किया गया है x प्लस टू टपल्स में होगा ये भी, x plus two y plus y square plus mod of x y comma ये एक ये एफ वन हो गया एंड Two x plus y plus x square plus mod x y. तो इस तरीके से इस फंक्शन को डिफाइन किया गया है। यहाँ पर ये जो एक्स वाई पेयर है ये are to से बिलोंग कर रहा है। पहला क्वेश्चन पूछा है इसकी कॉन्टीन्यूटी के बारे में कि एफ जो है क्या वो डिसकॉन्टिन्यूस होगा at zero zero. Second, f continuous है at zero zero but not differentiable at zero zero. Okay, C option है कि एफ डिफरेंशिएबल है at zero zero and last is f is differentiable, मतलब कॉन्टीन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी पे है चारों के चारों ऑप्शंस। और इसके डेर-, इस फंक्शन के डेरिवेटिव की बात की गई है ज़ीरो ज़ीरो ही पॉइंट पर, और बोला है क्या ये इन्वर्टिबल होगा या फिर नहीं, इज इन्वर्टिबल। तो यहाँ पर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, जिस भी तरीके से इस फंक्शन को डिफाइन किया गया है। ये तो हो गया आपका एफ वन, ये हो गया एफ टू। तो अगर हम सिर्फ इसकी बात करें, अभी मोड को थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देते हैं, इसकी बात करें तो ये पॉलिनॉमियल है। पॉलिनॉमियल हर जगह पे, मतलब पॉलिनॉमियल इज़ ऑलवेज डिफरेंशिएबल, क्योंकि डिफरेंशिएबल है तो हमेशा कॉन्टिन्यूस भी रहता है। तो यहाँ पर जो डिफरेंशिएबल और कॉन्टिन्यूटी, अ, के जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वो इसी से सॉल्व हो जाएंगे। बट क्योंकि यहाँ पर मोड की बात की गई है तो x, mod of x y का रिजल्ट भी हम देख लेते हैं। ये जो मोड ऑफ एक्स वाई वाला फंक्शन है ये हमेशा डिफरेंशिएबल रहता है at every point, at every point. But जब हम इसकी बात करते हैं ज़ीरो ज़ीरो पर, तब हमारे, हमें पता होना चाहिए कि जो ये मोड होता है एक्स वाई का, इसकी पावर पे डिपेंड करता है कि ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट पर ये डिफरेंशिएबल होगा या फिर नहीं। अल्फ़ा की वैल्यू अगर ग्रेटर देन हाफ है तब तो ये जो मोड है एक्स वाई का ये कॉन्टिन्यूस होगा ज़ीरो ज़ीरो पर। अगर हम ज़ीरो ज़ीरो की मतलब एक्सक्लूडिंग this point हर जगह पर ये फंक्शन डिफरेंशिएबल होता है, हर एक पॉइंट की बात करें मतलब excluding, excluding this origin point, पर जब हम ओरिजिन को भी इंक्लूड करना चाहते हैं तो वहाँ पर उसके लिए हमें इसकी पावर को देखना पड़ेगा। अगर पावर ग्रेटर देन हाफ है तो हम ये कहेंगे कि ज़ीरो ज़ीरो पर भी ये डिफरेंशिएबल होगा, अदरवाइज नहीं। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर अल्फ़ा है, अल्फ़ा की वैल्यू हम कंपेयर कर रहे हैं तो वन आ रहा है क्योंकि मोड मोड एक्स वाई की जो पावर है वो वन है which is greater than half, तो ये भी कैसा हो गया, डिफरेंशिएबल हो गया। तो ये पूरा फंक्शन डिफरेंशिएबल हो गया। यहाँ पर भी ये पूरा फंक्शन डिफरेंशिएबल हो गया क्योंकि पॉलिनोमियल है।
और क्योंकि दोनों डिफरेंशिएबल हैं तो फंक्शन हमारा डिफरेंशिएबल है एट ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, तो ये ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब क्योंकि ये डिफरेंशिएबल है तो वो कॉन्टि-, ये कॉन्टिन्यूस भी होगा, बट यहाँ पे बोला गया है कि ये डिसकॉन्टिन्यूस होगा, इसलिए इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है वो गलत हो गया। बी ऑप्शन में बोला है कॉन्टिन्यूस तो है बट डिफरेंशिएबल नहीं है, इसलिए ये ऑप्शन रॉन्ग हो गया। लास्ट में बोला है कि डिफरेंशिएबल होगा, यहाँ तक का जो पार्ट है वो तो करेक्ट है। फिर बोला गया है कि इसकी जो डेरिवेटिव मैट्रिक्स बनेगी ज़ीरो ज़ीरो पर वो इन्वर्टिबल होगी, मतलब नॉन ज़ीरो के इक्वल होगी। तो वो हम चेक कर लेते हैं मैट्रिक्स कैसे बनती है, जितने भी वेरिएबल्स जितने भी टपल्स के फॉर्म में वो होता है, विद रिस्पेक्ट टू that हमें एक एक करके इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। जो डेरिवेटिव मैट्रिक्स है वो हमारी कैसे बनेगी कि जो एफ वन फंक्शन है एक बार उसको एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेट करेंगे, एक बार वाई के रिस्पेक्ट में, देन सेकंड फंक्शन को एक्स के रिस्पेक्ट में, देन वाई के रिस्पेक्ट में। तो जो पहला फंक्शन है हमारा उसको हम एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स की जगह पर वन, टू वाई का हो जाएगा ज़ीरो, वाई स्क्वायर का हो जाएगा ज़ीरो, और यहाँ पर हो जाएगा मोड वाई। ओके, एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना, हाँ ओके। और देन इसको हम वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा two plus two y plus mod of, इस बार एक्स आ जाएगा क्योंकि वाई के रिस्पेक्ट में कर रहे थे। देन सेकेंड फंक्शन को हम करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो ये आ जाएगा two plus two x plus mod y, y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये आ जाएगा one plus mod x. Okay, ठीक है, ये रहा हमारा फंक्शन, आप नोट करके चेक कर सकते हो। तो जो हमारी मैट्रिक्स बनी डिफ्रेंशिएट की वो ये थी, और इस मैट्रिक्स की बात की गई है ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट पर। और जब आप ज़ीरो ज़ीरो वैल्यू पुट करोगे तो ये आ जाएगा वन टू टू वन, और इसका डिटर्मिनेंट आ जाएगा minus three which is not equals to zero, और अगर नॉट इक्वल्स टू ज़ीरो है तो इन्वर्टिबल भी हो जाएगा एट ज़ीरो ज़ीरो पर, तो जो लास्ट ऑप्शन है वो भी करेक्ट हो जाएगा। एक ऐसा ही सिमिलर क्वेश्चन आया था दिसंबर 2015 में, बस जो क्वेश्चन का फंक्शन है एफ एक्स वाई उसको चेंज कर दिया था। यहाँ पर था three x plus two y plus y square mod x y, and दूसरा फंक्शन था two x plus three y plus x square plus mod x y, ठीक है। और इसी तरीके से डिसकॉन्टीन्यूटी कॉन्टीन्यूटी पे पूछा हुआ था, सारे ऑप्शन एग्जैक्टली सिमिलर थे, कॉन्टीन्यूटी का, डिफरेंशिएबिलिटी का और इन्वर्टिबल का, यही तीन ऑप्शंस, तीनों चारों ऑप्शंस में इन्हीं तीनों के बारे में बात की गई थी। जैसा कि मैंने आपको बताया ये भी कैसा हो जाएगा डिफरेंशिएबल, क्योंकि अल्फ़ा की वैल्यू यहाँ पर है वन।
which is greater than half. तो ये पूरा डिफरेंशिएबल, ये भी पूरा डिफरेंशिएबल, डिफरेंशिएबल है तो कॉन्टिन्यूस भी हो जाएगा। इन्वर्टिबल आप चेक कर सकते हो, इसको एक बार x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, एक बार y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो जो df की मैट्रिक्स हमारे पास होगी, इसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे तो ये आ जाएगा three plus mod y, then इसको y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हो जाएगा zero two plus mod x, इसका करेंगे हम y के x के रिस्पेक्ट में तो ये हो जाएगा two plus two x plus mod y, y के रिस्पेक्ट में जब हम करेंगे तो ये हो जाएगा three plus mod x. Okay, अब हमें इसको चेक करना था ज़ीरो ज़ीरो पर, तो ये हम ज़ीरो ज़ीरो पर जब चेक करेंगे ये वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, यहाँ पर ये वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, यहाँ पर ये ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पर ये ज़ीरो हो जाएगा। तो three two two three, nine minus four is equals to five which is not equals to zero, तो ये इन्वर्टिबल भी हो जाएगा। सो that's it, इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको तीनों क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे। तो जो एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट इसमें था वो यही था कि जो मोड एक्स वाई है वो कब डिफरेंशिएबल होगा और कब नहीं, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और जो पहला क्वेश्चन हमने डिस्कस किया कि कॉन्टीन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी दो वेरिएबल्स की कैसे चेक की जाती है, या फिर डबल इंटीग्रल अगर आपको कैलकुलेट करने को बोले तो किस तरीके से कैलकुलेट करोगे आप, और कोई क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हो। Thank you.